नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया सैनी आप सभी का अपने चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपको मेरे चैनल पर सभी important essay, poem, slogan, speech provide कराए जाते हैं, जो बेस्ट से बेस्ट वीडियो है आपको मेरे चैनल पर मिलती है। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, International Yoga Day आने वाला है ट्वेंटी फर्स्ट जून को। तो उसके ऊपर अलग-अलग ऐसे कंपटीशन होंगे, स्पीच कंपटीशन होंगे, स्लोगन कंपटीशन होंगे। तो आज इसी इम्पोर्टेंस को देखते हुए मैं आपके लिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 के ऊपर ये भाषण लेकर आई हूँ। आप किस तरीके से स्कूल में या कॉलेजेस में ये भाषण देकर फर्स्ट प्राइज जीत सकते हैं, वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो गाइज, मुझे अपना सपोर्ट देने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट के बिना मैं कुछ नहीं हूँ। अगर आप मुझे सपोर्ट करते हैं तभी मैं मोटिवेट होती हूँ और अच्छे से अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आती हूँ। तो आप सबसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जैसे आज तक अपना साथ बनाए रखा है, आगे भी ऐसे ही अपना साथ देते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 के ऊपर भाषण। अब देखिए, जिस तरीके से मैं अपनी वॉइस में वेरिएशन, वेरिएशन का मतलब होता है उतार चढ़ाव। आप जब स्पीच देते हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है आपके बोलने का तरीका, आपकी वॉइस की वेरिएशन, आपकी आवाज़ में उतार चढ़ाव। उसी से आप अपने ऐसे को अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो देखिए किस तरीके से, जिस तरीके से मैं बोलूँगी आप वैसे ही बोलने का प्रयास वहाँ करेंगे। तो देखिए क्या है, आदरणीय प्रधानाचार्य जी, अध्यापकगण व मेरे प्रिय सहपाठियों, सभी को मेरा सुप्रभात। मेरा नाम प्रिया सैनी है और मैं कक्षा बारह की छात्रा हूँ। आप यहाँ पर जो भी आपका नाम होगा वो लिखेंगे और जो आपकी क्लास होगी वो बोलेंगे। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है, इसी उपलक्ष्य पर आज मैं अपने कुछ विचार प्रस्तुत करने जा रही हूँ। आप यहाँ पर एक लाइन और जोड़ सकते हैं। आशा है कि आप सभी अपना सहयोग बनाए रखेंगे और शांतिपूर्वक सुनेंगे। जैसे कि कहा जाता है कि बिना शारीरिक श्रम किए स्वस्थ रहने की कल्पना करना मूर्खता है। अर्थात यदि हम अपने जीवन में स्वस्थ रहना चाहते हैं तो हमें नियमित योगा व व्यायाम करना नितांत आवश्यक है। हम हर वर्ष लोगों को योग के प्रति जागरूक करने हेतु 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाते हैं। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा योग से जोड़ना है, ताकि व्यक्ति शारीरिक, मानसिक तरीके से हष्ट-पुष्ट जीवन व्यतीत कर सके। नियमित योग करने से कई बीमारियों से निजात पाया जा सकता है या निजात पाई जा सकती है। यह हमारे मन को तनाव मुक्त भी बनाता है। इस वर्ष 2022 में अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस की थीम मानवता के लिए योग रखी गई है। यह थीम हर हृदय में योग व्यायाम से जुड़कर एकजुट व स्वस्थ जीवन जीने का संदेश देती है। अतः अंत में मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए यही कहना चाहूँगी कि अगर रहना है हमेशा निरोग, अगर रहना है दोस्तों हमेशा निरोग, तो रोजाना सुबह उठकर करो योग, तो रोजाना सुबह उठकर करो योग। तो इस तरीके से आप अब एंड कर सकते हैं। बीच बीच में दोस्तों अगर आप कुछ और जोड़ना चाहें कि योग हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, इससे हमारा ब्लड सर्कुलेशन ठीक होता है, वो आप जोड़ सकते हैं। वो मैंने यहाँ पर इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि ये सब चीज़ें तो नॉर्मली आपको पता ही होती है, तो वो आप खुद ऐड कर सकते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबी बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जोड़ सकते हैं। लेकिन आपको सबसे ज़्यादा जब स्पीच बोलते हैं, आई थिंक सबसे ज़्यादा दिक्कत वहाँ आती होगी कि स्पीच की शुरुआत कैसे करें और अंत कैसे करें। तो आपका ये कन्फ्यूज़न मैंने पूरी तरह से दूर कर दिया है। तो गाइज ऐसे ही मैं आगे भी आपका सपोर्ट करती रहूँगी और आशा है कि आप भी मेरा सपोर्ट करते रहेंगे। तो मेरा सपोर्ट करने के लिए, मेरी यूट्यूब फैमिली में जुड़ने के लिए प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर अपना सपोर्ट दें। तब तक के लिए thank you so much, all the best for your all competition, thank you.